नमस्कार साथियों, welcome to Apni University. दोस्तों, जो विद्यार्थी नेट किए हुए हैं, जो जेआरएफ है, प्लस जिन्होंने एमए कर रखा है, पीजी कर रखा है, या जो पीजी फाइनल ईयर में है, MA, MSc, MCom final year में है, उन सभी के लिए एक गोल्डन चांस, एक गोल्डन मौका है। पीएचडी का एक सुनहरा अवसर आया। बहुत सारे विद्यार्थी मुझे कॉल करते हैं कि सर जो है जेआरएफ हो रखा है लेकिन हमारी पीएचडी कहाँ से करें, पीएचडी के लिए कोई सीट नहीं आ रही, कहाँ अप्लाई करें। तो उन सभी विद्यार्थियों के लिए एक शानदार चांस है। RAJASTHAN UNIVERSITY जयपुर में आफ्टर हम कहेंगे कि ढाई तीन साल बाद में, ये लंबे इंतजार के बाद में वैकेंसी आई है। अभी 912 पद एक यूनिवर्सिटी में एट ए टाइम एक वैकेंसी में 912 पद पीएचडी पीएचडी के लिए सीट्स निकलना बहुत बड़ी बात होती है। इसलिए ये एक ऐतिहासिक वैकेंसी है और ये सुनहरा मौका है, इससे चूकना मत, तैयारी करना। पूरा शेड्यूल भी दे दिया है, ज़्यादा लंबा भी नहीं खींचा जाएगा, ठीक है। अप्रैल ये मार्च तक आपकी सारी प्रोसेस भी पूरी हो जाएगी, ठीक है। अप्रैल तक मुझे लगता है कि ये जिस हिसाब से इन्होंने शेड्यूल दिया है उस हिसाब से कोर्स वर्क भी स्टार्ट करवा सकते हैं। तो सारी प्रोसेस प्रोसेस जो है वो फाइनल मतलब फास्ट होने वाली है, तो स्पीड से ये प्रोसेस होगी। इसमें आराम से आप अच्छे से मेहनत करके आप इसको एग्जाम को दीजिएगा। और टू the point हम बात कर लेते हैं कि क्या पीएचडी के एडमिशन की प्रोसेस क्या है, क्या क्या नोटिफिकेशन कैसे कैसे आया है, सब्जेक्ट वाइज खाली सीट कितनी कितनी है, योग्यता क्या है, एग्जाम की डेट क्या है, और सारी उस चीज़ों पर बात कर लेते हैं। राइट, स्टार्ट करें। सबसे पहले देखो, ये नोटिफिकेशन आया था कल RAJASTHAN UNIVERSITY का, बहुत महत्वपूर्ण नोटिफिकेशन है ये, क्योंकि बहुत सारे विद्यार्थी बहुत अधिक इंतजार कर रहे थे कि करेंगे तो आरयू से ही करेंगे, ठीक है। तो उसका ये नोटिफिकेशन आया है। यहाँ पर हम देख सकते हैं कि एंट्रेंस एग्जामिनेशन जो है वो आपका आ, ये सबसे पहले इसका जो नाम है, एक सेकेंड, सबसे पहले जो इसका नाम है वो क्या रखा गया है, यूनिराज पैट 2021-22, ठीक है। इसका मतलब दो साल पहले की ये वैकेंसी है, 21-22 नाम रखा है, 24 में ये नोटिफिकेशन आया है, राइट। सत्रह जनवरी यहाँ पर अप्लाई करने की आपकी डेट स्टार्ट हो रहा है। ऑनलाइन एप्लीकेशन में भी सबमिटेड फ्रॉम सत्रह जनवरी, सत्रह जनवरी से आप भर सकते हैं और उनतीस जनवरी फॉर्म भरने की लास्ट डेट है। बहुत बहुत कम समय दिया है, सत्रह जनवरी से उनतीस जनवरी, तो ये डेट आपको माइंड में रखना है। दूसरी बात, मेन पॉइंट पे आते हैं, वो ये है कि सब्जेक्ट वाइज सीट कौन कौन सी खाली है, वैकेंट सब्जेक्ट वाइज सीट कौन कौन सी है उसके ऊपर बात कर लेते हैं। 912 सीट कौन सी है, फिर उसके ऊपर प्रोसीजर के बारे में बात करेंगे, इंपॉर्टेंट डेट के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले यहाँ पर देखो, एबीएसटी की जो सीट्स आई है, ठीक है, एबीएसटी की सीट 26 है। यहाँ पे देखो दो तरीके की सीट्स हैं, एक तो जो यूनिवर्सिटी के अपने डिपार्टमेंट्स है सब्जेक्ट वाइज, उनमें वैकेंसीज है अलग अलग, ठीक है। एक seat for PhD at research centre, जो यूनिवर्सिटी में अलग अलग छोटे छोटे रिसर्च सेंटर बने होते हैं, जैसे South Asian study centre, Gandhian study centre, Nehruvian study centre, ठीक है, इस टाइप के जो शोध पीठ होते हैं उनमें भी ये वैकेंसी है सीटों की। कुछ में नील है, कुछ में सीट अच्छी आई है। और ज्योग्राफी के जो विद्यार्थी हैं उनके लिए कहूँगा कि बहुत शानदार सीट आई है, ये ऐतिहासिक है। अगर ज्योग्राफी में जेआरएफ है, नेट है, पीजी फाइनल ईयर में है तो ज़रूर आप भरिएगा, ठीक है, ज़रूर एग्जाम दीजिएगा अच्छे से और थोड़ा सा पढ़ के भी दीजिएगा। बहुत सारे विद्यार्थी अभी असिस्टेंट प्रोफेसर की तैयारी कर रहे हैं एग्जाम में आगे, तो थोड़ा सा टाइम निकाल के साथ में दे सकते हैं। अभी एग्जाम को काफ़ी टाइम है, राइट, ऐसा मौका दोबारा वापस नहीं आएगा। तो एबीएसटी में जो है छब्बीस सीट है, एंथ्रोपोलॉजी में बारह सीट है, बायोटेक्नोलॉजी में आठ सीट है, ठीक है, बॉटनी में थर्टी नाइन सीट है, बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन में थर्टी थ्री सीट है, केमिस्ट्री में फोर्टी नाइन सीट है, उधर नौ सीट जो है वो रिसर्च सेंटर में है, ठीक है, ड्राइंग एंड पेंटिंग में इलेवन सीट है और ई ए एफ एम में बारह सीट इधर है और छः सीट इधर रिसर्च सेंटर में है। इकोनॉमिक्स में ट्वेंटी सेवन सीट है, ट्वेंटी सेवन सीट इकोनॉमिक्स में बहुत होती है। एजुकेशन में रिसर्च सेंटर में थर्टी वन है, ठीक है, और इंग्लिश में जो है ट्वेंटी वन है और ट्वेंटी सीट है, और बाकी फ्रेंच और इसमें एक सीट ही है। सबसे महत्वपूर्ण जो है अपने यहाँ पर, जो कि मेरा सब्जेक्ट है ज्योग्राफी, इसमें डिपार्टमेंट में थर्टी फोर सीट है और रिसर्च सेंटर पर सिक्सटी फाइव सीट है। पैंसठ सीट, पैंसठ और ये मिला के लगभग कितनी हो रही है, हंड्रेड सीट के आसपास हो रही है, ठीक है। और ये सबसे अधिक महत्वपूर्ण है कि इतनी सीटें वापस नहीं आएगी, तो जो भी एपी की भी तैयारी कर रहे हैं पीएचडी का आगे आपको करना ही पड़ेगा, तो ये ज़रूर आप फॉर्म भरिएगा, अच्छे से इसको दीजिएगा। चूँकि आपका सब्जेक्ट तो तैयार है, थोड़ा सा रिसर्च मेथोडोलॉजी पढ़ना है, तो रिसर्च मेथोडोलॉजी भी आप पढ़ रहे हैं कहाँ पर, अपने ज्योग्राफी के सब्जेक्ट में। जो भी एपी की तैयारी कर रहे हैं उन सब के लगभग रिसर्च मेथोडोलॉजी सिलेबस में है, तो ये सब्जेक्ट ऑलरेडी आप तैयार कर रहे हैं तो दोनों का कॉम्बिनेशन हो जाएगा, तो अलग से इस एग्जाम की तैयारी करने की आवश्यकता नहीं है। जियोलॉजी में केवल सात सीट है, राइट, और human ecology, environment and population studies में एक सीट है। हिंदी में थर्टी थ्री सीट इधर है, thirty four, thirty four seat उधर रिसर्च सेंटर में है, ठीक है। हिस्ट्री एंड इंडियन कल्चर में ट्वेंटी सिक्स सीट है, हिस्ट्री को देखते हुए कम सीट आई है। और बाकी डेवलपमेंट, कम्युनिकेशन एंड एक्सटेंशन में फोर है, फूड एंड ह्यूमन न्यूट्रिशन में बारह है, ह्यूमन डेवलपमेंट एंड फैमिली में सेवन है। जैन स्टडीज में दो सीट है, लो में फोर्टी थ्री सीट है, लो में अच्छी सीट है। लाइब्रेरी एंड इंफॉर्मेटिक्स साइंस में बारह सीट है, मैनेजमेंट में केवल दो सीट है, काफ़ी कम सीट आई है। मैथमेटिक्स में कितनी सीट है यहाँ पर, मैथमेटिक्स में देखो कहाँ गया, मैथमेटिक्स में पच्चीस सीट इधर है, ट्वेंटी सीट इधर है, मतलब पैंतालीस सीट, पैंतालीस सीट मैथमेटिक्स में होना ये अपने आप में बहुत बड़ी बात है। और माइक्रोबायोलॉजी में एक सीट है, उधर बारह सीट है। और म्यूजियोलॉजी एंड कंजर्वेशन में चार सीट है।
और म्यूजिक में चौदह सीट है, नॉन कन्वेंशनल एनर्जी रिसोर्सेज में दो सीट है, ठीक है। फिलोसॉफी में तीन सीट है, फिजिकल एजुकेशन में सोलह सीट है, फिजिक्स में तैंतीस सीट है, थर्टी थ्री फिजिक्स में सीट है, ठीक है। फिजिकल एजुकेशन में सोलह सीट है, ये भी अच्छी सीटें मानी जाती है। पॉलिटिकल साइंस में कितनी है, उन्नीस सीट इधर है, इक्कीस सीट इधर है। देखो पॉलिटिकल साइंस हो गया, हिस्ट्री हो गया, हिंदी हो गया, इन सब में सीटें कम हैं, इनकी तुलना में जो है ज्योग्राफी में कई गुना ज़्यादा सीट है। तो उन्नीस सीट इधर है और इक्कीस सीट पॉलिटिकल साइंस में इधर है रिसर्च सेंटर पे। साइकोलॉजी में केवल दस सीट है, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन में थर्टी सीट है, राजस्थान स्टडीज़ में सेवन सीट है, संस्कृत में थर्टी सिक्स संस्कृत में थर्टी सिक्स है, छत्तीस सीटें ये पहली बार देखने को मिल रही है। सोशियोलॉजी में अठारह सीट है और स्टैटिक्स में तेरह सीट है और लास्ट में जूलॉजी में थर्टी यानी तीस सीट है। तो छः सौ तिरासी तो डिपार्टमेंट्स में है, दो सौ उनतीस सीट जो है रिसर्च सेंटर पर है। टोटल नौ सौ बारह का आंकड़ा है यहाँ पर। ये बहुत जो है महत्वपूर्ण आंकड़ा है, बहुत ऐतिहासिक भर्ती है, तो अच्छे से इस एग्जाम को देना है। अब मेन बात कर लेते हैं आपका प्रोसीजर क्या होगा, ठीक है। इसमें यूनिवर्सिटी ने एक F A Q frequently ask question, एक एफ ए क्यू की पीडीएफ डाली, आप खुद भी पढ़िएगा, मैं थोड़ा फास्ट में बताऊंगा, आप खुद भी पढ़िएगा। इसमें आपको आइडिया लग जाएगा कि क्या चीज़ें यूनिवर्सिटी कहना चाह रही है या अपनी मूल बातें जो है, अपने मूल क्वेश्चन है वो क्या है, ठीक है, वो सारे निकल कर आ जाएंगे सामने। सबसे पहले तो है फर्स्ट क्वेश्चन, फर्स्ट एफएक्यूज है, what is the eligibility criteria, ठीक है। क्राइटेरिया क्या है, एलिजिबिलिटी योग्यता क्या है। तो योग्यता यह है, एक तो आपका पीजी जो है मिनिमम 55% से आप होने चाहिए, पाँच परसेंट रिलैक्सेशन है, ठीक है, पाँच परसेंट रिलैक्सेशन है, बाकी पीजी आपका 55% परसेंटेज के साथ होना चाहिए। साथ में अपीयरिंग में भी आप फॉर्म भर सकते हैं, लेकिन जब आपका फाइनल जो डीआरसी वगैरह होती है तब तक आपकी मार्कशीट आ जानी चाहिए, राइट। तो ये सीन है यहाँ पर, what is the eligibility criteria for the PhD course in University of Rajasthan, ठीक है। बाकी ये चीज़ें और है, सेमेस्टर वाइज चार ईयर फोर ईयर, वो सारा चीज़ें आप जो है आप देख लेना एक बार। Is there any relaxation for any category of applicants, ठीक है, मतलब कैटेगरी के अनुसार तो पाँच परसेंट रिलैक्सेशन है परसेंटेज में। पीजी आपका अगर पचास परसेंट होगा, S C S T O B C जो है ये अपने दिव्यांग है, साथ में जो है ई डब्ल्यू एस वगैरह है, उन सब के लिए पाँच परसेंट का रिलैक्सेशन दिया गया है यहाँ पर, ठीक है। What is the requirement for the in service candidate for PhD programme, ये सबसे अधिक महत्वपूर्ण है, ठीक है। बहुत सारे विद्यार्थी मुझे कॉल करते हैं कि सर हम फर्स्ट ग्रेड लगे, आज एक सुबह सुबह फ़ोन आया था यूपी से कि सर मैं जो है यूपी का है, बिहार में जॉब लग गया कि सर अब मुझे पीएचडी करनी है, कैसे करेंगे, राइट। तो in service candidate shall be eligible for admission to PhD programme only after taking leave and prior permission for their employer. मतलब आपको क्या करने का, एलिजिबल हैं, एडमिशन आप ले सकते हैं, लेकिन कोर्स वर्क के दौरान आपको छुट्टियां लेनी पड़ेगी। जब कोर्स वर्क होता है छः महीने का, उस दौरान आपको छुट्टियां लेनी पड़ेगी, प्लस आपको एक एनओसी लेनी पड़ेगी अपने डिपार्टमेंट से जहां आप जॉब कर रहे हैं, ठीक है। वहां से एक नो ये नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट बनाना पड़ेगा, ठीक है, एनओसी लेनी पड़ेगी, उसके बाद में आप एलिजिबल हैं, ठीक है। उसका भी एक परफॉर्मा कुछ चीज़ें इन्होंने दी है। Is there any provision for part time PhD? PhD program through part time mode will be permitted provided all the candidates stipulated in this regulations are fulfilled. इसका जो एक्ट है उसको थोड़ा सा आप पढ़िएगा, पार्ट टाइम पीएचडी का क्या रूल रेगुलेशन है, लेकिन part time PhD part time PhD भी आप कर सकते हैं, right. The candidate shall submit no objection certificate, NOC आपको लेनी पड़ेगी, ठीक है, आपकी अथॉरिटी से जहां से आप लगे हुए हैं, जॉब कर रहे हैं। साथ में candidate is permitted to pursue studies on a part time basis, मतलब आपको परमिशन है, राइट। ये परमिशन आपको डिपार्टमेंट से भी लेनी पड़ेगी और यहाँ से यूनिवर्सिटी की तरफ से आप पीएचडी कर सकते हैं, राइट। आगे चलें, अब इसमें देखो ये कुछ और शर्तें लिखी हुई है कि जो आपको एनओसी मिलेगी डिपार्टमेंट से उसमें क्या क्या होना चाहिए। सबसे पहले होना चाहिए कि candidate is permitted to pursue studies on a part time basis, कि हम इसको परमिशन दे रहे हैं। सबसे पहले एनओसी सब उसमें एनओसी में ये लिखा होना चाहिए आपके डिपार्टमेंट की तरफ से। बाद में क्या लिखा होना चाहिए, official duties permit him her to devote sufficient time for research, मतलब his her official duty permit him, मतलब ये हम जो अथॉरिटी हम इसको परमिट कर रहे हैं कि सफिशिएंट टाइम देगा पीएचडी के लिए, right. If required he she will he she will be relieved from the duty to complete the course work. अगर ज़रूरत पड़ेगी तो हम इसको कोर्स वर्क के लिए यहाँ से रिलीव करेंगे। ये तीन चीज़ें जो है उसमें होनी चाहिए आपके एनओसी वाले सर्टिफिकेट में, राइट। तब आप जाके वो एनओसी आपकी कंप्लीट होगी, आप एनओसी यहाँ पे जमा कराओगे तो आप पीएचडी कर पाओगे। अगला है, is there any exemptions for the candidate who have qualified UGC UGC NET JRF. अगर आपने नेट जेआरएफ कर रखा है तो आपको कोई यहाँ पर जो है छूट नहीं है, कोई एग्जाम्पशन नहीं है, आपको एग्जाम देना ही पड़ेगा। जो पेट एग्जाम होगा, ठीक है, पेट एग्जाम आपको देना पड़ेगा यूनि, यूनिवर्सिटी का, right. Are there any relaxation special provision for UGC NET JRF, मतलब जो एमफिल पीएचडी जिन लोगों ने कर रखा है नेट का, उनको आपको अलग अलग मार्क्स मिलेंगे, ठीक है। नेट सेट अगर एमफिल हैं तो आपको सात मार्क्स एक्स्ट्रा मिलेंगे, अगर आप जेआरएफ हैं तो आपको दस मार्क्स एक्स्ट्रा मिलेंगे। तो जेआरएफ वालों को बहुत बड़ा फायदा है, इस बार जो तैयारी कर रहे हैं तो खूब मेहनत करो, जून में जेआरएफ होना चाहिए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, how many papers are there in UNIRAJ PET 2019 and 20, ठीक है। There is only one paper having two section in UNIRAJ PET 2021-22 of one hour duration each, ठीक है। मतलब एक पेपर होगा, दो घंटे का पेपर होगा, ठीक है। उसमें सेक्शन एक आएगा, एक सेक्शन आएगा, ठीक है। उसमें will be contain thirty five MCQ based question, मतलब पिचहत्तर क्वेश्चन होंगे, 75 क्वेश्चन होंगे, एमसीक्यू के होंगे। रिसर्च मेथोडोलॉजी पार्ट वन जो कि हर यूनिवर्सिटी के पीएचडी एंट्रेंस टेस्ट में होता है, पार्ट वन रिसर्च मेथोडोलॉजी का होगा। पार्ट टू जो होगा आपका सब्जेक्ट डोमेन का होगा, ठीक है। सब्जेक्ट डोमेन में ऑलमोस्ट जो असिस्टेंट प्रोफेसर का सिलेबस है, ऑलमोस्ट जो नेट का सिलेबस है वो सारा डाला गया है, ठीक है। तो 75 75 मार्क्स के दो पेपर होंगे दो घंटे के, उसमें नेगेटिव मार्किंग आपके नहीं होगी, ठीक है, नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी। और दूसरी बात यह है, is there any minimum cut off percentage for eligibility for admission in PhD, मतलब कुछ मिनिमम आपको क्राइटेरिया है क्या इसमें? तो मिनिमम क्राइटेरिया है आपको 50% एग्रीगेट, दोनों, दोनों पेपर में एग्रीगेट 50% मार्क्स आपको लाने पड़ेंगे तो ही आप एलिजिबल है, नहीं तो आपको बाहर कर दिया जाएगा। तो 50% नेगेटिव मार्किंग नहीं है, आराम से ला सकते हैं, कोई इश्यू नहीं है, राइट। और 50% में भी 5% कैटेगरी वाइज आपको छूट मिल जाएगी, 45% लाने होंगे। Is there any negative marking? Negative marking नहीं है। What is the fee of Uniraj, मतलब फीस कितनी है, ये सबसे बड़ा मुद्दा है। फीस चूंकि आप सबको पता है कि फीस थोड़ी ज़्यादा होती है, जो पीएचडी की सीट निकलती है जहाँ पर भी एंट्रेंस की, उसकी फ़ीस ज़्यादा होती है, तो इसकी 3085, तीन हज़ार पिचासी रुपये इसकी फ़ीस है, जो कि ऑनलाइन मोड से ही आपको जमा करवानी है, right. How will the merit be prepared, मतलब जब एग्जाम होगा तो उसकी मेरिट कैसे बनेगी, यह सबसे अधिक महत्वपूर्ण है। तो आपका जो एग्जाम होगा 75 75 मार्क्स के दो पेपर होंगे, आ, 75 75 के जो क्वेश्चनों के दो पेपर होंगे, उसका वेटेज जो है 70% रहेगा। मतलब यूनिराज पेट टेस्ट होगा, उसका स्कोर का मार्क्स 70% वेटेज होगा, 30% जो इस, आ, आपका इंटरव्यू होगा बाद में 30% वेटेज किसका होगा, इंटरव्यू का होगा। तो इधर आपका जो पेपर और 30% इंटरव्यू दोनों मिलके जो है थर्टी सेवन, थर्टी, ये सेवेंटी थर्टी का रेशियो होगा, उसके आधार पर आपके क्या होंगे, मार्क्स जुड़ेंगे। साथ में आपका जो एकेडमिक स्कोर है उसको इंटरव्यू में वेटेज मिलेगा, ठीक है, ये आप खुद देख लेना। पीजी में है अगर पचपन परसेंट, पचपन से साठ, साठ से पैंसठ, मतलब सत्तर परसेंट से अबव है तो आपको 7 मार्क्स मिलेंगे। तो मैक्सिमम 7 मार्क्स, मिनिमम 3 मार्क्स है, तो 3 से लेकर 7 के बीच में आपको वेटेज मिलेगा, पीजी के परसेंटेज का फायदा मिलेगा। साथ में यूजी के परसेंटेज का भी फायदा है, मैक्सिमम 5 नंबर मिलेंगे, ठीक है। अगर आपके 48% तक है, इससे कम है तो 2, इससे मतलब वहाँ तक है तो 2 मार्क्स, साथ में 70% से अबव है तो पाँच परसेंट, पाँच नंबर आपको मिलेंगे एक्स्ट्रा, ठीक है। तो 2 से लेकर 5 मार्क्स इसमें यूजी के परसेंटेज का वेटेज है, पीजी के परसेंटेज का वेटेज मैक्सिमम 7 मार्क्स तक है, प्लस ट्वेल्थ के परसेंटेज का वेटेज भी है। हालांकि मुझे लगता है पर्सनली कि ये नहीं रखा जाना चाहिए, इलेवन ट्वेल्थ नहीं रखा जाना, क्योंकि हो सकता है कि जब वो बच्चा इलेवन ट्वेल्थ में था उसकी परिस्थितियाँ कुछ अलग रही होगी, ठीक है। बहुत सारे स्टूडेंट कॉन्वेंट स्कूलों से पढ़ के आते हैं, उनके परसेंटेज अच्छे बन जाते हैं, ठीक है। हम जैसे काफ़ी लोग गाँवों में पढ़ते हैं, जब पता ही नहीं होता पीएचडी का पी भी पता नहीं होता है, हम तो ये सोचते हैं कि टेंथ ट्वेल्थ बोर्ड की परीक्षा है, पास हो जाए तो ही ठीक है। ये रखा नहीं जाना चाहिए, क्योंकि चीज़ें हर व्यक्ति की परिस्थिति अलग होती है, उसको समझ बाद में आता है। एट ए टाइम आप क्या ले रहे हो, एट ए टाइम आपको देखना चाहिए कि अभी लोग इसको कैसे पास कर सकते हैं, वो देखा जाना चाहिए। फ्यूचर मतलब जो है आपका पास्ट क्या था उसके आधार पर चीज़ें डिसाइड नहीं होनी चाहिए, राइट। तो भी ठीक है, ट्वेल्थ का जो है 3 मार्क्स इन्होंने जोड़े हैं, ठीक है, 3 मार्क्स जोड़े हैं, राइट। चलिए, तो एम फिल नेट जो है आ, मतलब उनके 7 मार्क्स जुड़ेंगे, साथ में जिनके जे आर एफ है 10 मार्क्स जुड़ेंगे, ठीक है, 30 मार्क्स जुड़ेंगे, उसमें 30 में ये सारी चीज़ें आएगी। इसके साथ में सबसे अधिक एक और चीज़ महत्वपूर्ण है कि आपको एक सिनॉप्सिस ले जानी, सिनॉप्सिस बनाकर ले जानी पड़ेगी, जिसके दस, मैक्सिमम दस मार्क्स होंगे। उसमें आपको जो आपका इंटरेस्ट एरिया है, ठीक है, पीएचडी का इंटरेस्ट एरिया, उसके ऊपर स्टेटमेंट ऑफ प्रॉब्लम, ठीक है, प्रॉब्लम का जो कथन है, समस्या का कथन है, उसको आपको बना कर ले जाना पड़ेगा। उसके ऊपर रिव्यू ऑफ लिटरेचर करके ले जाना पड़ेगा और मेथड, मेथड क्या होगा आपका पीएचडी करने का, वो आपको बनाकर ले जाना पड़ेगा। तो ये लगभग जो है एक हज़ार से पंद्रह सौ वर्ड्स में, ठीक है, एक हज़ार से पंद्रह सौ वर्ड्स में आपको बनाकर ले जाना है, ठीक है। मुश्किल से मतलब मान लीजिए लगभग पंद्रह बीस पेज में ये सारी चीज़ें आपको ले जाना है। बाकी सारी चीज़ें जो है इंटरव्यू में इसी के अकॉर्डिंग आपका इंटरव्यू चलेगा। थोड़े से सब्जेक्ट डोमेन से पूछ सकते हैं, बाकी इसी से आपसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाएंगे या थोड़े से रिसर्च मेथोडोलॉजी से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, ठीक है। Whether the candidate belonging to reserve category, reserve category में आपको अगर रिजर्व कैटेगरी है तो उसके अकॉर्डिंग सीटों का क्लासिफिकेशन होगा, जो गवर्नमेंट के रूल्स है उसके अकॉर्डिंग सारे सीटों का क्लासिफिकेशन होगा, ठीक है। E W S certificate should be not more than one year old, समझ गए आप। ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट एक साल से पुराना नहीं होना चाहिए, कोशिश करना अपना एक साल से पुराना ओबीसी का सर्टिफिकेट भी नहीं हो, right. Can a student in final semester of master degree apply, मतलब वही है जो अपीयरिंग में फॉर्म भर सकता है, अगर वो फाइनल सेमेस्टर में है, पीजी फाइनल में है तो आप फॉर्म भर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। उसके बाद में when and where I have to submit the hard copy of application form and relevant document, अगर आपका सिलेक्शन हो जाता तो ही हार्ड कॉपी भेजनी है, नहीं तो हार्ड कॉपी आपको नहीं भेजनी है, ठीक है। हार्ड कॉपी भेजने की लास्ट डेट जो है इन्होंने दी है तीन मार्च के आसपास है, ठीक है, तीन मार्च है, ये तीन मार्च है। अगर आपका सिलेक्शन हो जाता है आफ्टर एग्जाम रिजल्ट आने के बाद तो आप जो है लास्ट में आप हार्ड कॉपी भेजनी है। हार्ड कॉपी में क्या क्या डॉक्यूमेंट है, ये सारे फोटोग्राफ्स वगैरह, ये चीज़ें यूजी पीजी टेन ट्वेल्थ यूजी पीजी के caste certificate and disability certificate है, वो सारे आपको पता ही है। Whether the candidate has to face interview, yes, सारे कैंडिडेट को इंटरव्यू फेस करना पड़ेगा और एक हज़ार से पंद्रह सौ वर्ड्स में जो आपको वो सिनॉप्सिस बनाकर ले जानी है। In case of any query regarding failed payment, user ID password, ठीक है, ओके। तो यहाँ पर वो डेट नहीं आई है ना, जो इंपॉर्टेंट डेट है, सारा मतलब सारे क्वेश्चन सारी प्रोसीजर यहाँ से क्लियर हो गई, कैसे कैसे क्या क्या सीन होगा, ठीक है। यहाँ पर वो डेट नहीं आई, इंपॉर्टेंट डेट है, वो मैं आपको खोल के दिखा देता हूँ यहाँ पे यूनिवर्सिटी की साइट पर ही। एक सेकेंड, एक सेकेंड, सारी चीज़ें यहाँ से ही क्लियर हो जाएगी। साइट पे जाना है आपको, साइट पे जाएंगे तो बहुत आसान से सीधा सीधा जाके नीचे जाएंगे तो ये यूनिराज पेट एडमिशन दो हज़ार इक्कीस बाईस दे रखा है। इसके साथ में एक, एक मेरे पास कॉल भी आया था, बहुत सारे स्टूडेंट कंफ्यूज भी हो रहे हैं। डीएससी या डी लिट की जो उपाधि होती है उसके रिगार्डिंग जो एडमिशन ले रहे हैं उसकी भी प्रोसेस साथ में चालू है, तो वो अपने काम का नहीं है, ठीक है। अपने काम का जो है ये पेट एडमिशन है, तो इस पर आप क्लिक क्लिक करेंगे तो यहाँ पर ये सीधा सा खुल जाएगा। लॉगिन, न्यू रजिस्ट्रेशन, लॉगिन सारे यहाँ सारे यहाँ पर आप कर सकते हैं, ठीक है। इसके लिए जो आ, मतलब आपको जो है इंस्ट्रक्शन फॉर फिलिंग फॉर्म, ठीक है, फॉर्म फिलिंग की कुछ इंस्ट्रक्शन है वो आपको खुद को पढ़नी है। मैं सारी चीज़ें पढ़कर नहीं दिखाऊंगा, इसमें जाएंगे आप, इसमें ही आपको पढ़ना है, ठीक है। ये सारी फॉर्म फिलिंग की प्रोसीजर है कि आपको पहले जो है एक एबीसी आईडी बनानी पड़ेगी, एकेडमिक बैंक ऑफ क्रेडिट की आईडी बनेगी, उसके बाद में जो है ये दो तीन प्रोसीजर होगी। इस प्रोसीजर को देखना, आप फॉलो करना अच्छे से, ठीक है। इसको फॉलो करने के बाद ही जो है आपकी सारी चीज़ें यहाँ पर फिल की जाएगी, राइट। उसका एप्लीकेशन का आप हार्ड कॉपी भी आप अपने पास रखना। सबसे अधिक महत्वपूर्ण है इंपॉर्टेंस डेट। इंपॉर्टेंस डेट में क्या है, सत्रह जनवरी से फॉर्म ऑनलाइन भरे जाएंगे, ठीक है। आपको दिख रहा होगा, थोड़ा सा बड़ा कर देता हूँ। सत्रह जनवरी से फॉर्म ओपन हो रहे हैं, ठीक है। उनतीस जनवरी फॉर्म भरने की लास्ट डेट है, तो लास्ट डेट फॉर्म भरने की उनतीस। एडमिट कार्ड जनरेशन पाँच फरवरी को एडमिट कार्ड जारी हो जाएंगे, मतलब पूरी प्रोसीजर साथ में दी है, बहुत अच्छी बात है ये। डेट ऑफ एग्जामिनेशन दस फरवरी, एक महीने से भी कम समय आपके पास, ठीक है। डिस्प्ले ऑफ आंसर की ऑन यूनिवर्सिटी वेबसाइट, दस फरवरी को आपका एग्जाम होगा, दस फरवरी को, फरवरी को ही आंसर की हमें मिल जाएगी, ठीक है। अगला है last date of online submission of grievances in the uploaded format with scan proof, मतलब आप कुछ उसमें आंसर की में कुछ चेंजेस करवाना चाहते हैं तो चौदह फरवरी दो हज़ार चौबीस उसकी डेट होगी, राइट। उसके बाद में डिस्प्ले ऑफ रिवाइज आंसर की बाईस फरवरी को रिवाइज आंसर की आ जाएगी और रिजल्ट जो है चौबीस फरवरी को आ जाएगा, मतलब अगले चौबीस फरवरी तक सारी प्रोसेस रिजल्ट तक की पूरी हो जाएगी। उसके बाद में डेट ऑफ जो इंटरव्यू होगा उसका शेड्यूल बाद में जारी किया जाएगा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हो गई। अब इसके अलावा जो है दो चीज़ें और थी यहाँ पर, अगर मैं बात करूँ, दो क्या है देखो, एक तो है आ, RAJASTHAN UNIVERSITY PHD प्रवेश पीएचडी एंट्रेंस टेस्ट की अगर हम बात करें तो यहाँ पे दो पेपर होंगे, ठीक है। पेपर वन 75 एमसीक्यू क्वेश्चन आएंगे और पेपर टू इसमें भी 75 एमसीक्यू क्वेश्चन आएंगे, राइट। ये अपना पेपर सेकंड है, तो इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है। सब्जेक्ट डोमेन का होगा ये तो, ठीक है, सब्जेक्ट आपका जो भी है। ये जो है ये रिसर्च मेथोडोलॉजी का है, ठीक है। इसको हिंदी में क्या कहते हैं, शोध विधि तंत्र। अब यूनिवर्सिटी ने यहाँ पर क्या किया, जनरली हर यूनिवर्सिटी सभी के लिए पेपर वन कॉमन रखती है, हर यूनिवर्सिटी सभी के लिए पेपर कॉमन रखती है, लेकिन इस बार RAJASTHAN UNIVERSITY ने क्या किया है कि स्ट्रीम वाइज, जैसे आर्ट्स का जो सब्जेक्ट है उसके लिए अलग रिसर्च मेथोडोलॉजी का सिलेबस डाला है, कॉमर्स के लिए अलग डाला है, साइंस के लिए अलग डाला है, अन्य स्ट्रीम के लिए अलग डाला है। तो इसमें आपको बहुत अधिक कंफ्यूज होने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। इसमें एक सी एस कोठारी की पुस्तक आती है, वो आप पढ़ सकते हैं, ज्योग्राफी वाले बंसल की किताब आती है, वो आप पढ़ सकते हैं। साथ में शोध विधि तंत्र का एक कोर्स भी मैं लॉन्च कर रहा हूं, ठीक है। आपको क्या करना है, अपनी यूनिवर्सिटी ऐप डाउनलोड करना है, अपनी university आप ऐप डाउनलोड करेंगे तो ऐप डाउनलोड करते ही आपके सामने जो रजिस्टर करने के बाद एक पीएचडी एंट्रेंस आपको एक आइकन दिखेगा, सेक्शन दिखेगा, उसको क्लिक करेंगे तो उसमें आपको रिसर्च मेथोडोलॉजी का आर्ट्स, साइंस और कॉमर्स तीनों के आपको सिलेबस वाइज यहाँ पर टॉपिक वाइज आपको हैंड रिटन नोट्स भी मिल जाएंगे, सारी रिकॉर्डेड क्लासेस भी मिल जाएगी, साथ में इसके एमसीक्यूज मतलब लगभग ढाई सौ से तीन सौ एमसीक्यूज प्रैक्टिस सेट भी मिल जाएगा। ठीक है, लगभग ढाई सौ से तीन सौ एमसीक्यूज का प्रैक्टिस सेट भी मिल जाएगा जिसमें आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। अब साइंस, आर्ट्स और कॉमर्स का इन्होंने अलग-अलग सिलेबस जारी किया है, तो उसमें आप देखेंगे कुछ चीज़ें कॉमन है, सारी चीज़ें कुछ चीज़ें कॉमन है, जहां पर जो रिसर्च के प्रकार, ऑब्जेक्टिव, फॉर्मेटिंग वगैरह वो सारी चीज़ें कॉमन है, तो बहुत अधिक घबराने की आवश्यकता नहीं है। ठीक है, जो मैंने नोट्स और जो कंटेंट मैं आपको देने वाला हूँ, ठीक है, क्लासेस जो है काफ़ी सारी क्लासेस है, अ, कुछ टॉपिक की क्लासेस नहीं मिलेगी तो उसके मैं प्रोवाइड करवा दूंगा नोट्स। वहीं आपके कोर्स में आपको बहुत मिनिमम प्राइस में आपको वहाँ पर, अ, जो है नोट्स के साथ में कोर्स भी मिल, मतलब कोर्स के साथ में नोट्स मिल जाएगा, विथ हैंड रिटन नोट्स मिलेंगे, साथ में एमसीक्यू मिल जाएगा और, अ, क्लासेस मिल जाएगी। ठीक है, इसके आधार पर आप अच्छे से कर सकते हैं। कुछ जो पीएचडी के अदर यूनिवर्सिटी में एग्जाम हुए हैं रिसर्च मेथोडोलॉजी के, वो पेपर में मैं डाल दूंगा ताकि आप उसके आधार पर एवोल्यूशन कर पाएँ, उसकी प्रैक्टिस कर पाएंगे। राइट, सब्जेक्ट को बहुत अधिक फोकस नहीं करना है क्योंकि जैसा वो चल रहा है उसको वैसे चलने दो। थोड़ा सा रिसर्च मेथोडोलॉजी जिनकी अच्छी होगी, ठीक है, वो जो है अच्छे मार्क्स लेकर आ सकता है। ठीक है, तो ये जो रिसर्च मेथोडोलॉजी का कोर्स है ये अपनी university, research PhD entrance test में जाएंगे तो वहाँ दिख जाएगा आपको ओपन करते ही। ठीक है, तो अभी के लिए इतना ही। आप सभी को wish you all the very best. इस एग्जाम को अच्छे से देना है, सारे इंस्ट्रक्शन खुद जाके वापस एक बार पढ़िएगा ताकि बहुत सारी चीज़ें और क्लियर हो, हो जाएगी। हो सकता है कुछ चीज़ें मैंने बताई नहीं हो या कुछ चीज़ें छूट गई हो, तो अच्छे से मेहनत करेंगे, इसको पढ़ेंगे, देखेंगे। ये गोल्डन चांस है, चूकना मत। अगर ये चूक गए तो वापस आरयू का जो सपना है पीएचडी करने का, ये आपको बहुत अधिक टाइम लगेगा, वापस आने में, वैकेंसी आने में टाइम लगेगा। ठीक है, थैंक यू, गुड लक।